हेल्दी डाइजेशन किसको नहीं चाहिए होता है? आप लोग चाहते हैं ना कि गैस ना बने, डाइजेस्ट हो जाए सारा खाना और फैट ना चढ़े, वेट ना हमारा बढ़े, है ना? तो आज आपको दो चीज़ें बताने वाली हूँ टोटका, आप सुन लीजिए। आपको खाने के आधे घंटे के बाद ये वाला पानी पीना है जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। उससे आपका सारा खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा, मेटाबॉलिज्म फास्ट होगा तो डाइजेस्ट होगा, यानी कि आपकी ना तो शुगर लेवल बढ़ेगी ना ही आपका फैट चढ़ेगा। पानी कैसे बनाना है सुन लीजिए। आपको आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच जीरा, दोनों को रोस्ट भी कर सकते हैं या फिर आप पानी में ऐसे बॉईल कर लीजिए जैसे मैंने बॉईल किया है अच्छे से। आप इसमें सौंफ भी डाल सकते हैं, मैं तो डाल लेती हूँ, आपको डालने डाल लीजिए। एक कप ऐसे बना लीजिए और आपको गरम गरम, जैसे कि बॉइलिंग वाटर होता है, जैसे हम चाय पीते हैं वैसे आपको सिप सिप करके ये पानी पीना है। लेकिन सिर्फ इससे नहीं काम चलेगा। हाँ, आपको क्या करना है, जब आप ये पानी पी लेंगे उसके बाद आप इस आसन में, जिसको हम लोग वज्रासन भी कहते हैं, बैठ जाइए। आपके ये जो पैर हैं, इसके जो टोज हैं, ये आउटवर्ड्स हैं। फ्लैट हो तो बेटर है, आप फ्लैट कर सकते हैं। कोई ऐसे नहीं बैठ सकते तो कोई कुशन या पिलो यहाँ पे रख लीजिए, बैठ जाइए। और जो आपका पोज है ये आप योग आसन में बैठ सकते हैं, आप सिंपल ऐसे रख सकते हैं। आपको कुछ मिनट के लिए ये वज्रासन में बैठना है। आपका जो खाना है डाइजेस्ट हो जाएगा, पेट जो है आपका बहुत लेवल तक आपको इंट्रोडक्शन भी मिलेगा। सो, बता दिया मैंने खाना कैसे डाइजेस्ट होगा, फैट कैसे बर्न होगा। और इनकेस अगर आप डायबिटिक पेशेंट है, मोरिंगा के पत्ते घर पे लगे होंगे, उसको बॉईल करके पी लीजिएगा और आपका डायबिटीज भी लेवल देख लेना। फिर कैसा लगा आज का टोटका, लोगों को मैक्सिमम ये चीज़ फॉरवर्ड कर दीजिए और उनको बता दीजिए कि ये जो कुर्सी मेज़ पे बैठने की आदत है छोड़ दीजिए। खाना जब खाना है नीचे बैठ के चौकड़ी मारकर खाइए, गट हेल्थ हमेशा हेल्दी रहेगी और फिर ये जो फैट वगैरह की डाइजेशन की प्रॉब्लम है नहीं होगी। तीन चीज़ें मैंने बताई हैं, खाना चौकड़ी मारकर बैठ कर खाइए, खाने के साथ पानी मत पीजिए, खाने के आधे घंटे के बाद अजवाइन का पानी पीना है और अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो मोरिंगा का पानी पी लीजिए।